Rock and Roman Reigns एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं। Rock और रोमन Reigns का भाईचारा भी हो गया है। Cody Rhodes के थप्पड़ भी पड़ गया है Rock से और डब्ल्यू ने Cody Rhodes और रोमन Reigns का मैच भी ऑफिशियल कर दिया है। But here is a twist. Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज डब्ल्यू डब्ल्यू के WrestleMania kick off press event के बारे में, जहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू ने बहुत सारी हाइप बनाई थी कि हमको मैच पता चलेंगे WrestleMania के और क्या सारी चीजें हुई, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा। नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसी डब्ल्यू डब्ल्यू के कंटेंट के लिए। और सबसे पहले जो इस पूरे एक घंटे की शो की स्टार्टिंग है वो होती है टी मोबाइल अरीना से। यहाँ पे जो पूरा क्राउड है, सारे लोग बैठे हुए हैं, CM Punk, Pat McAfee, Big E and Michael Cole panel पर है और उन्होंने बहुत सारी डिस्कशन की पूरे शो पर। रॉकी के चैंट्स लग रहे थे शुरू में ही, कुछ लोग उनको बू भी कर रहे थे। पैट मैकेफी ने बोला कि Rock ने बोला है कोडी क्राई बेबीज, तो उस पर क्राउड ने नेगेटिव रिएक्शन भी दिया दिखाया। तो इससे पहले कि हम सारी चीजों के ऊपर आए, कुछ चीजें डब्ल्यू डब्ल्यू ने दिखाई, जैसे कि ट्रिपल एच ने welcome किया, बियांका बेलेयर भी होती है, Becky Lynch and Rhea Ripley का फेस ऑफ होता है, जो कि एक तरीके से बता रहा था हमको कि WrestleMania 40 में कौन सा वुमेन्स वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए हम लोग मैच एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन मुझे पता है आप लोग ये बातें सुनने के लिए नहीं आए हो यहाँ पे। अब आते हैं मेन मुद्दे के ऊपर सीधा ही। सेथ रॉलिंस की एंट्री होती है और सेथ रॉलिंस की एंट्री हुई तो ऑब्वियसली क्राउड ने उनको बहुत अच्छा रिएक्शन दिया। फिर से सेथ रॉलिंस वही रेफरेंस देते हैं जो रोमन Reigns ने बोला नहीं था कि नो पा आपको एक सेथ रॉलिंस के लिए बोल नहीं रहा, तो आज क्योंकि उनको रिएक्शन मिला अच्छा तो सेथ रॉलिंस को जो है बोलते हैं और कहते हैं चलो अब मेन इवेंट के ऊपर सीधा आ जाते हैं और इसके लिए वो welcome करते हैं Cody Rhodes को। बहुत अच्छा उन्होंने इंट्रोडक्शन किया, लेकिन Cody Rhodes की एंट्री नहीं होती, एंट्री होती है the tribal chief, the head of the table, undisputed W W universal champion Roman Reigns की विद पॉल हेमन। जैसे ही रोमन Reigns आए तो ट्राइबल चीफ के जो चैंट्स हैं वो सारे लग रहे थे और रोमन Reigns वही अपने जो बातों की शुरुआत करते हैं, एक्नॉलेज मी कहने से वो करते हैं और सारे लोग उनको एक्नॉलेज भी करते हैं। रोमन Reigns के लिए ओवरऑल बहुत अच्छा रिएक्शन था। उसके बाद सेथ रॉलिंस बोलते हैं कि अरे भाई आज बंदा जो है आ गया है, आज ही हमको नजर दिख गया है, मतलब वो उनको ऐसे ट्रोल कर रहे होते हैं कि ये बंदा कभी आता नहीं है। इस पर रोमन Reigns ने रिप्लाई दिया कि सेथ रॉलिंस आया तो है, तू भी आया है, लेकिन तू अपनी बीवी के जूतों में आया है। तो ऐसे करके उन्होंने जो वर्ड प्ले करके सेथ रॉलिंस की वहां पे कच्ची कर दी। इस बार कहते हैं भाई तू जरा साइड में रह, उस बंदे की बात करते हैं जो कि ज्यादा मैटर करता है और वो बात करते हैं Cody Rhodes की। Cody Rhodes को बोलते हैं मिस्टर हेजिटेशन, कहते हैं ये बंदा खुद के अपने डिसीजन नहीं ले सकता, अब इस बंदे से खुद डिसीजन नहीं लिए जा रहे तो फिर मुझे ये डिसीजन लेना पड़ेगा और मैं बताता हूं कि मैं किसको फेस करूंगा WrestleMania के मेन इवेंट में। I choose उन्होंने बोला और उसके बाद थोड़ी देर का ब्रेक लेके उन्होंने नेम ड्रॉप किया The Rock का, यानी रोमन Reigns Rock को फेस करना चाहते हैं और उन्होंने पिक कर लिया उनको अपना अपोनेंट WrestleMania के लिए। अब जब ये चीज उन्होंने करी तो ऑब्वियसली क्राउड का मिक्स रिएक्शन यहां पर आना था। कोडी के लिए चैंट्स लग रहे थे। इतने में ही जब ज्यादा क्राउड आगे कुछ कहता है बोलता, The Rock का म्यूजिक हिट होता है और एक परफेक्ट अगर आपको मिक्स्ड रिएक्शन कभी देखना हो ना कि डब्ल्यू डब्ल्यू में क्या होता है, वो Rock के म्यूजिक हिट होने पे आपको सुनाई देगा।
एक टाइम पे ऐसा लग रहा है कि क्राउड चैंट कर रहा है, वो खुश है रॉक के आने से। कभी रॉक को बूज हो रहे हैं, रॉकी सक्स के चैंट हो रहे हैं, रॉकी के चैंट हो रहे हैं, कोडी के चैंट हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। क्राउड बिल्कुल वहां पे रॉक के आने की वजह से इलेक्ट्रीफाइंग था, वो तो दिख ही रहा था वहां पे, क्योंकि रॉक की अपीयरेंस ही कुछ ऐसी होती है। अब रॉक आते हैं, जैसे ही उन्होंने माइक पे वो अपना फाइनली वाला जो कैच फ्रेज है बोलना चाहते हैं, माइक पास लेके आया और क्राउड ने उनको बू करना शुरू कर दिया। और ये इंटरनेट पर इतना सब देखने के बाद पहली बार क्लियरली टेलीविजन स्क्रीन पर दिख रहा था कि क्राउड जो है बू कर रहा है रॉक को। रॉक भी बूज को ले रहे हैं, वो, वो माइक, माइक पे कुछ बोलना चाह रहे हैं, फिर वो रुकते हैं कि क्राउड क्या कर रहा है, और उसके बाद क्राउड ने फिर से उन्हें बू किया। लेकिन इसके बाद उन्होंने बोला the Rock has come back to Las Vegas, और जब उन्होंने बोला तो क्राउड उनके साथ ये बोल रहा था, मतलब कि बू तो उनको हो रही थी, लेकिन ऐसा नहीं था कि रॉक क्या बोल रहे हैं वो मैटर नहीं करता लोगों के लिए। और इसके बाद वो कुछ सवाल पूछते हैं वहां बैठी ऑडियंस से, वो पूछते हैं do you think Roman Reigns Rock को हराएगा एट रेसलमेनिया? क्राउड ने इस पर थोड़ा सा मैं बोलूंगा मिक्स रिएक्शन तो था ही थोड़ा थोड़ा थोड़ा, लेकिन ज्यादा अगर बोलूंगा तो उन्होंने चीयर किया कि हाँ रोमन ऐसा करेगा। लेकिन फिर जब बोलते हैं कि क्या द रॉक हराएगा रोमन रेंस को, तो इसके बाद क्राउड ने इस चीज पर बू किया। लेकिन एक मेन सवाल पूछते हैं, क्या तुमको लगता है कि जो रोमन रेंस और रॉक का मैच है ये बिगेस्ट मेन इवेंट होगा? क्राउड ने इसके बाद बहुत गंदी वाली बू करी, we want Cody, Rocky sucks के जो चैंट हैं अब वो और ज्यादा लाउड हो चुके थे। रॉक इसके बाद बोलते हैं जो भी सारे लोग मुझे इस समय बैठ के देख रहे हैं घर पे या फिर यहाँ पे, I introduce you to Cody cry babies. और जब उन्होंने बात बोली भाई साहब क्लियर हो गया था कि एक रॉक का हील टर्न है, उनको लिटरली फर्क नहीं पड़ रहा कि क्राउड उनको चीयर करता है या फिर बू करता है। रॉक इसके बाद पूरे अपने फुल मोड में आ गए, उन्होंने बोला कि चलो मुझे कुछ दिखाने दो जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद वो स्क्रीन पर दिखाते हैं पूरी ब्लड लाइन की ट्री, लेकिन जब वो दिखा रहे होते हैं ना तो उस टाइम पर हर एक सेंटेंस के बाद उनको क्राउड की तरफ से वॉट वाली ट्रीटमेंट मिलती है, यानी कि अब क्राउड भी ऑल आउट जा चुका था, उनको समझ में आ गया था भाई ये बंदा हमारे पसंद का तो है नहीं, पीपल्स चैंपियन हम इसे बोलते हैं, लेकिन अब ये लग नहीं रहा। इसके बाद पूरी ब्लड लाइन की जो हिस्ट्री है स्क्रीन पर, क्योंकि पूरी ब्लड लाइन ट्री दिख रही होती है तो उसको एक्सप्लेन करने के लिए जाते हैं और कहते हैं अगर तुम्हें नहीं दिख रहा और अगर तुमको नहीं लगता कि रोमन रेंस और रॉक का बिगेस्ट मेन इवेंट नहीं होगा अब तक का, तो it doesn't matter what you think. और उन्होंने अपने वो जो कैच फ्रेज है उसको बहुत अच्छी तरीके से हमारे प्लग किया। इसके बाद वो ब्लड लाइन की बात करते हैं और उन्होंने हाथ मिलाया रोमन रेंस के साथ और उसके बाद हग भी किया। मतलब कि ये तो कुछ अलग ही चीज दिख रही थी कि अब रॉक का हील टर्न हो चुका है और अब वो रोमन रेंस को पसंद कर रहे हैं, कह रहे हैं भाई ये मेरी फैमिली है, मेरा भाई है, मेरा ब्लड है, मैं इसके साथ रहूंगा। मैं सही में यही चीज देखना चाह रहा था कि भाड़ में जाए सारी चीजें, रॉक जो उनको बू कर रहा है, जो उनको पसंद कर रहा है, कोई उनको लेना देना नहीं है। अगर नेगेटिव हील कैरेक्टर वाला रॉक आ जाता है तो चीजें बहुत सारी यहाँ पे फिक्स हो जाएंगी और रॉक ने वही चीज यहाँ पे कर दी, वो अपना नेगेटिव वाला रोल लेके आ गए और उनको फर्क नहीं पड़ रहा था कि क्राउड उनके लिए बू कर रहे हैं, चीयर कर रहे हैं। जो क्राउड पहले उनको चीयर भी कर रहा था ना, उनको भी समझ में आ गया भाई ये बंदा पसंद करने लायक नहीं है। तो फिर जब जब रॉक ने खुद क्राउड के बारे में उल्टा बोलना शुरू किया तो क्राउड पीछे नहीं हट रहा था। इसके बाद तो क्लियर था भाई, ये जो रॉक है ये भी रोमन Reigns की तरह इसमें भी ईगो है और अब हम इसको सपोर्ट तो नहीं करने वाले। इतना सब करते ही Cody Rhodes की भी एंट्री हो जाती है, बिना म्यूजिक के हुई उनकी एंट्री, और उन्होंने बोला कि ये जो यहाँ पर चल रहा है ना वो सब बुलशिट है। और जब ये चीज हुई तो ऑब्वियसली वो वहां पे सेंसर हो चुकी थी और वो रोमन Reigns से बोलते हैं भाई तू क्या बोल रहा है, तू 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 कब से पिक करने लग गया कि तुझे कौन सा मैच चाहिए, मैं रॉयल रंबल मैच जीता हूं तो ये मेरा राइट है कि मैं किसको पिक करता हूं, and I choose you Roman Reigns. और जब उन्होंने ये चीज बोली तो क्राउड का रिएक्शन वहां पर बहुत ज्यादा मस्त था। और उसके बाद मैं ये थोड़ा सा सवाल में पड़ गया कि जो स्मैकडाउन पे आके Cody Rhodes ने बोला था रोमन Reigns के बारे में कि भाई मैं तुझे चूज तो करूंगा बट not at WrestleMania, तो यहां पर ये बहुत बड़ा लूप होल, बहुत बड़ा ब्लंडर है जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू पता नहीं इसको कैसे फिक्स करने वाले, कैसे दिखाने वाले, लेकिन अचानक से अब Cody Rhodes का दिमाग जो है चेंज हो गया है। स्टोरी लाइन के पर्सपेक्टिव से ये चीज फिट होते हुए नहीं दिख रही, लेकिन उन्होंने यहाँ पे नेम पिक कर लिया रोमन Reigns का, क्राउड बहुत ज्यादा खुश था। इसके बाद रोमन Reigns को गुस्सा के बोलते भाई तू स्टूपिड है, तू क्या बातें कर रहा है, अब तू इररेलेवेंट हो चुका है बिल्कुल अपने पिताजी की तरह। और उन्होंने बोला भाई तू अपने आप को एम्बेरस मत कर, तू चला जाए यहाँ से, उधर लूजर्स ब्रैकेट में जा, उधर दूसरी चैंपियनशिप है उसके पास जाके तू चैलेंज कर। अब जब ये सारी बातें रोमन Reigns ने बोली Cody Rhodes को, तो उसके बाद रोमन Reigns से वो बोलते हैं भाई तू फैमिली की बात कर रहा है ना, चल फैमिली की बात करते हैं, बताना जे उसो के हालचाल कैसे हैं, वो भी तो तेरी फैमिली है ना। तो यहाँ पे वो अपना वो बोल रहे होते हैं कि कैसे तुम्हें सिर्फ अपने से फर्क पड़ता है, फैमिली के बारे में नहीं सोचते, और तुमने मेरे फादर को बीच में इन्वॉल्व किया, चलो तुम्हारी भी फैमिली के बारे में बात करते हैं कि रोमन Reigns अगर तेरे ग्रैंडफादर और रॉक इसके ग्रैंडफादर यहाँ पर होते तो वो शर्मिंदा होते, तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हो। ये बात जब उन्होंने बोली तो ये एक अल्टीमेटम था कि रॉक को आना है अब, और वो Cody Rhodes के बिल्कुल फेस टू फेस आके खड़े हो जाते हैं और बोलते हैं कि जब तू इसकी फैमिली के बारे में बात कर रहा है यानी कि तू मेरी फैमिली के बारे में बात कर रहा है, जब तू इसके ब्लड के बारे में बात कर रहा है तो तू मेरे ब्लड के बारे में बात कर रहा है, और we have a problem now. ये बोलते उन्होंने सीधा Cody Rhodes के मुंह पे करारा तमाचा थप्पड़ मार दिया। और जब ये चीज हुई तो भाई फिर तो वहां पर कुछ नहीं बचा था प्रेस इवेंट में होने के लिए, लड़ रहे हैं बिल्कुल रोमन और रॉक एक तरफ खड़े हुए हैं चिल्ला रहे हैं, उधर से सेथ रॉलिंस और Cody Rhodes भी चिल्ला रहे हैं, और सेथ रॉलिंस भी भाई यहाँ पे बहुत ज्यादा मुझे ऐसा लगा कि उनको उन, उनको डिसरिस्पेक्ट किया भाई, मतलब ये ऐसा लग रहा है कि तीनों मेन एलिमेंट है सेथ रॉलिंस तो वहां पर सब खड़े हैं क्योंकि उनके पास वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप है। तो वो चीज मुझे देख के अच्छा नहीं लगा कि जिस तरीके से सेथ रॉलिंस को वहां पे बुक किया। अभी कंफ्यूजन बहुत सारी थी। ट्रिपल एच होते हैं बैक स्टेज और उनसे पूछते हैं कि क्या चल रहा है, तो वो बोलते हैं भाई यहाँ पे टेंशन है, ईगोज है, सब कुछ चल रहा है। लेकिन पीछे से रोमन Reigns, रॉक और पॉल हेमन आते हैं और रॉक बोलते हैं भाई ये जो भी चीज चल रही है इसको तो फिक्स कर ले। ट्रिपल एच कहते हैं भाई ये चीजें लाइन से बाहर जा रही हैं, रॉक कहते हैं नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं हो रहा। मतलब अब यहाँ पर रॉक ट्रिपल एच के अगेंस्ट ही जा रहे हैं और सीधा सीधा बोल देते कि अगर तू इसको फिक्स नहीं करता तो फिर हम इसको फिक्स कर लेंगे। यहाँ पर बहुत बार अब्यूसिव वर्ड्स का यूज किया रॉक ने, जिसको सेंसर किया गया, और जाते जाते भी रॉक बोलते हैं I will smack his effing teeth out, मतलब वो ट्रिपल एच को बोल रहे थे भाई समझ जा नहीं तो चीजें सही नहीं रहेंगी। लेकिन ट्रिपल एच क्या समझे, ट्विटर पर उन्होंने ट्वीट किया डिसीजन मेड, और उन्होंने रोमन Reigns और Cody Rhodes का मैच WrestleMania के मेन इवेंट के लिए ऑफिशियल कर दिया है।
ये चीज ट्रिपल एच की तरफ से आ चुकी है। रॉक की यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट है, डेफिनेटली वो ऐसा ही नहीं जाने वाली। बहुत कुछ है यहाँ पर स्टोरी में अभी आगे जाने के लिए, बहुत कुछ मेरे पास भी है बात करने के लिए, बट ये सारे प्रेस इवेंट से हुआ। इसके बाद क्या है, क्या आगे सिचुएशन होगी, सब कुछ आपको पॉडकास्ट में मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। शुरू के एक दो घंटे में नहीं होगा, लेकिन उसके बाद अपडेट हो जाएगा। बहुत सारी डिस्कशन भाई यहाँ पर होने के लिए, क्या साथ में है, क्या चल रहा है, रॉक अगर नहीं आने वाले तो फिर क्यों उनको ऐसे दिखाया गया, तो बहुत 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 कुछ है यहाँ पे होने के लिए। स्टे ट्यून्ड, चैनल पर काफी सारी वीडियोस भी आने वाली है आज उसके लिए। आप बताना आपका क्या रिएक्शन है उसके ऊपर। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो। और तब तक आप जिंदगी के मजे लो, वरना पता है ना जिंदगी आपसे मजे ले लेगी।